हाँ बिल्कुल वो तो उस च्छण में पूरी तरह से ओपेन, रिसेप्टिव और सेंसिटिव होने का ही सारा मामला है पैस्टन वही तो है और कोई भी काम बिना पैस्टन के कैसे किया जा सकता है या तो करना है या नहीं करना है और अगर हम कुछ भी कर रहे हैं तो उसको पूरी रिसेप्टिविटी से, ओपेनिस से, या पूरी ग्रहंट सीलता से, खुले पन से, संबेदन सीलता से, तब ही तो करेंगे लेकिन हम मानसिक रूप से उस सिद्बस दूर हो जाते हैं, कई बार हम न तो उतने खुले होते हैं, न ग्रहंट सीलता हैं, हम कुछ भी पूरा नहीं करते हैं और इसलिए वो चीज, आप्शेशन बन जाती हमें पीछे-पीछे चलाये रखती हमें अपनी इस्मतियों में विचारों में उलजाये रखती एक्जेक्टली, डिटेज्ट पैस्टन, सिंप्ली कहा जाये तो लिविंग इन दम मॉमेंट लेकिन मेरा देखना यह रहा है कि जो बातें सबसे सरल हैं वो सबसे कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं लिविंग इन दम मॉमेंट, छण में जीना, लगता तो सभी को है कि हम छण में ही जी रहें लेकिन क्या हम सचमुच में छण में जीते हैं और कैसे जीएं यह सारे प्रशन हमको अपने से पूछने चाहिए और एक्स्प्लोर करना चाहिए लेकिन क्या हमकिन क्या हैं झाल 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 झाल